वेलकम बैक एक ऐसा फोन जिसने मार्केट में तेल का मचा गए रहा है बट कुछ क्रेटर इस फोन को रिकमेंडेट नहीं कर रहे हैं पूरे मिक्स ओपेनियन है उसके बावजूद भी इस फोन में आपको रिवर वायर ले चारजिंग उसके साथ बेजल लेस अमेलेट सब्सक्राइब के साथ डियोल स्टेरियो स्पीकर 5G रेडी 5G टकाटक इसमें चल रहा है उसके साथ वाटर IP68 की रेटिंग ही देखने मिलते हैं मतलब पानी में कैसे भी दुबाओ ये सब कुछ 32,000 में फिर भी इस फोन के ऊपर बैटरी ड्रेंड और हिटिंग के बादल मन अब इस फोन का प्राइस आई थिंग बढ़ गया होगा बट यह फोन जैसी ओपर में आता है 32,000 में आपको देखने हो मिल जाता है तो वीडियो को सिंप्लिफाइ करने के लिए मैंने फोन के पॉजिटिव पॉइंट निकाले है फोन के निगरिव पॉइंट निकाले आपक इस फोन के पॉजिटिव वाइं तो सबसे पहले पॉजिटिव पॉइंट इस फोन का डिस्प्ले 6.4 इंच का डैनेमिक अमिलेट टुएक्स 120 हर्ट रिफ्रेस्टेट के साथ इसमें डिस्प्ले दिखने मिलता है फुल स्क्रीन डिस्प्ले है बेजल बहुती कम देखने मिल दिक्कत नहीं है बाके यस वाइड़ा यह सपोर्ट करता है नीटफ्लिक्स आमेज़न पे आप इच्डी में वीडियो स्क्रीम कर सकते है उसकी साथ यूट्यूब पर एंचडीर तक वीडियो स्क्रीम कर सकते है और वीडियो वाचिं गा एक्स्प्रेयंस नेक्स लेवल है तो आपको पता ही यार, Samsung display को manufacture करता है, तो इनके display बेटर होते है, तो video experience आपको बेटर ही देखने हो मिलेगा, deep black हो या eye catching colors हो, या आपको मस्त देखने हो मिलते हैं, तो और अल डिस्पले का experience मुझे मस्त देखने हो मिला, बस brightness कूर इसी कम देखने हो मिलते है, next positive point में मैं output आप सुन सकते हो, और उसके बाद next feature मिलता है, इसके haptics, कापी कमल के है, flagship level टक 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 फिल करवाते है, सिस्टम में हर चगह काम करते है, और उसके बाद इसमें आपको wireless charging का भी support देखने मिलता है, 10Watt की wireless charging देखने मिलती है, और उसके साथ यह reverse wireless ली भी दूसरे phone को चार्ज कर सकता है, कभी-कभी मैं इससे अपना iPhone 12 भी चार्ज कर लेता हूं, और उसके साथ गाइज इसमें IP68 क बहुत सारे इसके positive points भी देखने मिलते हैं और उसके साथ next positive point मिलता है, यह है इसका camera, main camera को 12 Megapixel का देखने मिलता है, उसके साथ 12 Megapixel अल्टरा-wide और 8 Megapixel का टेली फोट देखने मिलता है, और selfie camera को 32 Megapixel का देखने मिलता है, overall जो 12 Megapixel से आप normal photos लेते हो, उसमें ठीक-ठाक details देखने को मिल जाती है, कोई दिक्कत नहीं है, अल्टरा-wide भी बहुत मक्कन जैसा काम करता है, और इनकी जो processing होती है, यह मस्त देखने मिलता है, जैसे कि मैंने यहाँ पे sky का photo की जाता है, जो dynamic range वगर है, यह बहुत अच्छे से balance कर लेते हैं, उसके बाद गाइस बात आत इस आपको बिल्कुल देखने को नहीं मिलते है, 8-way-afixel का camera है, इसके वज़े से हो सकता है, बाकि 32-way-afixel का selfie देखने मिलता है, उसमें आपको मस्त देखने मिलते हैं, वीडियो रेकॉर्डिंग की बात करें, तो guys 4K60FS रियर से भी यह शूट कर सकता है, इस प्राइज में इस से कुछ Android के फोन देख रहा हूं, जिसमें आपको 4K60FS CLP में भी देखने मिलता है, वीडियो पॉलिटी मस्त है, इसमें आपको पूर्टिट वीडियो का भी option देखने मिलता है, और यह भी आर ठीक था काम कर लेता है, ओरल, camera का जो department है, यह मुझे बहुत मस्त देखने म इसमें यह दिक्कत करता है, अब भी यहाँ पर देख सकते है, वाइफाई के साथ फोन कनेक्टेड है, फिर भी गाइज यहाँ पर यह नेटवर्क नहीं पकड़ रहा है, या कोई भी कॉल मुचे रिसीव नहीं हो रहा है, इसमें बहुत जादा दिक्कत होती है, सपोर्ट करते हैं, तो आप किसी एक का ही चला पाओगे, एक का नॉर्वल 4G पे स्वीच होगा, एक 5G पे रहेगा, तो यार यह दिक्कत है, पता नहीं, आगे जाके सॉफ्ट वेर अपड़ेट के तुरू यह स्वाल हो जाए, बट अभी तो करंटली इसमें यह भी दिक्क प्लास्टिक का देखने को नहीं मिलता है, और यहाँ पर फ्रंट वीव से देख सकते हो, बेजल्स आपको बहुत ही कम थीन देखने को मिल जाते हैं, इवन टॉप बेजल्स तो ना के बराबर ही है, तो ओर गाइट्स मुझे इसके बैक पनल प्लास्टिक से कोई दिक्कत न प्लास्टिक के बाद फोन में जमीन आसमान का चेंज होगा, यह चीजे भूल जाओ, बस हलके फिल के एनिमिशन में और फीचर में चेंजेस आ सकते हैं, बट फोन जैसे की वैसा ही रहने वाला है, ठीक है, तो यहाँ भी बाद करें, तो बहुत सारे फीचर के साथ आता है, जैसे की अलवेज ओन डिस्प्ले, आप अलग-अलग थीम्स को इंस्टॉल कर सकते हैं, यूआ बहुत ही ज्यादा सेव के रहें, सेक्टर फोल्डर का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, उसके साथ यूआ में एड्स बगरे देखने को नहीं मिलती, और सबसी आते हैं, और जो 120Hz का refresh rate है, कभी-कभी काम नहीं करता है, दंग से, मुझे कभी-कभी ऐसा लगता है, कि इस फोन का जो प्रोज़सर है, ये वन यूआ को हैंडल नहीं कर पाता है, इसके वज़े से आपको यूआ में जिटर्स हलके फुल के लैक देखने मिलते हैं, और 120Hz देखने चाहिए, 32,000 इस फोन के उपर आप लगाना चाहते हो, तो सबसे पहला गाइस निगेटिव पॉइंट है, इस फोन का प्रोज़सर, प्रोज़सर ही तुना बड़ा निगेटिव पॉइंट है, कि उसके वज़े से बहुत साथी step by step और निगेटिव पॉइंट एड इसका कोई बहुत ही तगणा ना आता है हीटिंग से बताऊंगा आगे, तो गाइस एंटिव बेंचमार्क स्कोर लगबग 4,91,000 के आसपास आते हैं, CPU त्रोट लिंग की, तो CPU त्रोट लिंग में 95% का प्रोपोरमस दे पाता है, बट हीटिंग मेंटेन करने के लिए अब आप तो बुलोगे कि Samsung की फोन तो गेमिंग के लिए नहीं होते है, मानता हूं, हीवी गेमिंग के लिए Samsung के फोन नहीं होते है, जो नॉर्मल गेमिंग होती है, जैसे कि Temple Run, Subvues, उसमें तो ठीक ठाक चलना चाहिए कि नहीं, उसमें भी आपको lag गेम में देखने को मिलत है, बाकी BJMI की में ज्यादा बात ही नहीं करूंगा, Smooth Plus Extreme नाम के लिए देखने में मिलता है, ये फोन आटोमेटिकली, Smooth Plus Extreme मतलब 60fps में, ये फोन आटोमेटिकली 40-50fps के बीच में रहता है, बट फोन के अंदर बहुत अगड़े, फेम डॉप, लाग, कभी कभी लगता है, जा बाक साइड में मुझे हलका फुलका ओम फिल हो रहा है, चाहिए आप बैक कवर भी लागा दो, तभी आपको फोन गरम महिसूस हो गई होगा, और जब आपको ये वी टास्क करते हो, तो फोन आराम से 46-47 degree Celsius के ऊपर चला जाता है, ये कुछ चीजे मुझे यहां पर देखने 12 बजे मैंने फोन को 100% चार्ज करके टेबल के ऊपर रखा, ना इसमें सिम काट था, ना वाइफाई, लोकेशन, सब कुछ मैंने ब्लूटुथ सब कुछी बन किया था, फोन को बन मतलब स्क्रीन आफ करके, अल्यूजा ओन डिस्पले चला था, रख दिया, और सुबो फोन क मैंने देखा, सुबर साधे साथ बजे के आ रहा हूं, तो लगबख 5% का ड्रॉप देखने मिला, मेरे साफ से ठीक था गाए, कुछ-कुछ फोन 100% पर ही रहते, कुछ भी 1-2% का ड्रॉप करते, बट इसने 5% का ड्रॉप किया, मैं बोल रहा हूं, ठीक था गाए, चलो, वह मुझे ऑन स्क्रीन मिला है, 4 hour, 37 minutes only, तो यहां पर मैं जादा एक्स्पेक्ट कर रहा था, मेबी मैं 6 गंटे के उपर एक्स्पेक्ट कर रहा था, बट उतना बैक्टरी बेक आपको स्ट्रॉंग देखने को नहीं मिलता है, कभी-कभी मैंने देखा है, कि साधे 3 गंटे से ले चार्जरी साथ इसकी 4500 इमिच चार्ज करने के लिए जाते हो, तो 1 hour 10 minutes से लेके 1 hour 13 minutes के बीच में यह टाइम ले लेता है, बैटरी एक्स्प्रेंस इसका बहुत ही ज्यादा खराब है, तो गाइस यह तो थे 3 में निगेटिव पॉइंट जो यार बहुत ज्यादा बढ़ा इसा देखने को नहीं मिलता है, और एक प्रॉब्लेम क्रियेट होता है, 5G dual slot support नहीं है, किसी एक ही single slot में 5G चलेगा, बट आगे जाकि में इसको Samsung fix कर दे, बट overall guys, मेरे यह opinion है, फोन को यूज करने के बाद मैं directly कही सकता हूँ, इतना यूज मैंने किया iPhone को, कि आप student हो या आप heavy users हो, बिल्कुल मत लेना इस phone को, बहुत सारे positive future देखने मिलते हैं, बट जो main 3 negative points है, वो ही जादा जो use करने का experience है, वो खराब कर देंगे, तो आप student हो, heavy users हो, बिल्कुल मत लेना इस phone को, और आप किसी को gift करने वाले हो, जो light user है, जो Samsung के device को wrapper करता है, उनके ल सब्सक्राइब करो, तो इसका मतलब नहीं सब्सक्राइब नहीं करना है, यहाँ तब वीडियो देख रहे हो, तो सब्सक्राइब जरूर करना, बाकी गाइज, ऐसे ही अपने style में positive negative point, कौन से phone के देखने है, मुझे कमेंट करके जरूर बातना, बाकी गाइज, मिलते हैं न